नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ गगन और आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं इनके बारे में। ये ब्लैक पेंट, ये Black Dots जो है, ये पीछे वाली जो रियर windshield है उस पर देख रहे हैं, साइड में नहीं है, यहाँ पे, यहाँ पे भी नहीं है, और यहाँ फ्रंट वाले पे तो भैया बहुत सारे होते हैं। ये देखिए यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा, ये यहाँ पे पूरा का पूरा देखने को मिल रहा है टेक्सचर जो कहीं डॉट वाला है, कहीं पूरा प्लेन है। इनका क्या काम है, आज इनकी बात करते हैं और आपको बताते हैं कि आखिर ये यहाँ पे क्यों लगाए गए हैं, क्या इनका काम है और कैसे जो है इनकी यूजेस है। इनके एक दो यूजेस नहीं है, तीन चार यूजेस है, उन सब की बात करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, अंदर बैठते हैं और फिर आपको बताते हैं कि इनका क्या क्या काम है। ये जो Black Dots है दोस्तों, इनको कहते हैं Frit. अब ये Frit एक मटेरियल होता है जो कि लगाया जाता है जिससे ये Black Dots बनाए जाते हैं। सबसे पहले इन डॉट्स का जो यूजेस होता है वो ये कि जब भी ग्लास को चिपकाना होता है कार के फ्रंट वाले फ्रेम में, तो ये यहाँ पे पेंट किया जाता है। Frit Frit पेंट करने के बाद उसे चिपकाया जाता है। उससे क्या होता है कि जो इसका एडेसिव है जिससे ये चिपकता है फ्रेम यहाँ पे, उसके और इसके बीच में बॉन्डिंग जो है वो मजबूत होती है। ठीक है, तो सबसे प्राइम यूजेस इसका यही है। फिर इसको बाहर की तरफ भी किया जाता है ताकि जब ये अल्ट्रावायलेट रेज गिरे तो वो उस एडेसिव को ओवर the time खराब ना करे, क्योंकि अगर अल्ट्रावायलेट रेज गिरेगी बार बार, अल्ट्रा यूवी रेज जो है तो वो उसको वीक करती जाएगी बॉन्ड को, और वो वीक ना हो इसलिए ये वाला बॉन्ड जो है again as a sun shade जो है काम आता है। उसके बाद में आप देखेंगे कि कई जगह ये करते करते यहाँ पे बहुत सारा किया हुआ है, जबकि यहाँ इसका इतना कोई यूजेस नहीं है। तो यहाँ ये दोस्तों ज़्यादा इसलिए किया हुआ है क्योंकि इसका ड्यूअल पर्पस हो जाता है। ये करने से ये सनशेड की तरह काम करता है और आपकी जो ग्लास है, ना सिर्फ ये रियर व्यू मिरर है इसको प्रोटेक्ट करता है, बल्कि एक तीसरा सन वाइजर के रूप में काम आ जाता है। एक सन वाइजर हमारे पास यहाँ ड्राइवर के पास ये होता है, दूसरा पैसेंजर के पास यहाँ होता है, और ये तीसरा तो परमानेंट हो गया भाई। यहाँ पे आपको ट्रांसपेरेंट तो बाहर दिख भी रहा है और सन जो है वो भी थोड़ी बहुत प्रोटेक्ट हो रही है, तो एकदम से कोई ग्लेयर ना हो वगैरह वगैरह, ड्राइवर कोई प्रॉब्लम ना हो, उसके लिए ये डॉट्स दिए जाते हैं। जो ये आप देख रहे हैं थिक ब्लैक, ये दिए जाते हैं ताकि ये अच्छे से फ्रेम में माउंट हो जाए। और ये ब्लैक से थोड़े आज मोटे डॉट्स और फिर छोटे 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 डॉट्स जो आप देख पा रहे हैं, मैं इसको एकदम से क्लोज लुक लेता हूँ तब आप समझ पाएंगे। अभी शायद ये आपको क्लियर समझ आ रहा होगा। ये पहले बड़े-बड़े डॉट्स, फिर थोड़े छोटे, फिर छोटे-छोटे और छोटे होते हुए। ये इसलिए किया जाता है ताकि पूरी गाड़ी पे जब ये ब्लैक स्ट्रिप जो है वो थोड़ी अटपटी सी ना लगे, पूरी की पूरी ब्लैक स्ट्रिप अच्छे से ऐसे लग, लगता रहे कि हाँ वो मिक्स होती जा रही है, ट्रांसपेरेंट से ब्लैक से ट्रांसपेरेंट जब आप जा रहे हैं तो अच्छे से ब्लेंड होके मिक्स हो जाए। तो बस यही है, एक छोटा सा डॉट है और बड़ा कमाल का। अगर ये नहीं होगा तो मैं आपको बताता हूँ क्या होगा। पहली चीज, ग्लास जो है वो परफेक्टली एडेसिव के साथ चिपक नहीं पाएगा, ठीक है। अगर चिपक भी जाएगा, टेम्परेरी जुगाड़ कर भी दिया आपने, तो ओवर the time आप धूप में यूज करते रहेंगे और उसके बाद में कहीं से कट फट के निकलने लग जाएगा। महिंद्रा ने जब बहुत पहले जीप लॉन्च की थी तब मुझे अच्छे से पता है ये नहीं हुआ करता था उसमें, और हमारी गाड़ी की साइड में एक रबड़ का माउंट लग रखा था, जब जैसे कि आपको बताता हूँ, ये जो आपको रबड़ का दिख रहा है यहाँ पे आ, ऐसा लग रखा था पूरे के पूरे दोनों तरफ, आप भी देखेंगे पुरानी गाड़ियों में आपको देखने को मिलेगा, और उससे जरूर थोड़ी सी हेल्प मिल जाती थी, लेकिन वो भी ओवर द टाइम उतर जाता था। ये आने के बाद ये टेक्नोलॉजी जो है छोटी सी एक साइंस का यूज़ करके बहुत ही अच्छी तरीके से ये काम करती है। ना ही तो सन की वजह से कोई प्रॉब्लम होती है, ना ही आपको जो है कोई रबड़ स्ट्रैप लगानी, कोई भी इश्यू नहीं है। चिपकाओ बढ़िया और ब्लेंड हो रहा है अच्छे से, लुक भी दे रहा है आपको, अल्ट्रा वायलेट रे से प्रोटेक्ट भी कर रहा है, यहाँ पे ये भी यूज़ हो रहा है। और कोई बड़ी चीज़ नहीं है, कोई बड़ा सॉल्यूशन वॉल्यूशन नहीं है, बस सिलिका वगैरह से मिला के बनाया हुआ है, Frit इसे कहते हैं, बस इतना सा काम है। तो उम्मीद करता हूँ आपको अगर कभी डाउट हुआ होगा इसका तो आज समझ में आ गया होगा। बड़ी छोटी सी लेकिन इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, अगर पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए। मैं आपके लिए ऑटोमोबाइल से रिलेटेड ऐसे डेली वीडियोस लाता रहता हूँ, तो सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को। फिलहाल अगली वीडियो तक के लिए हेलमेट पहनिए, सीट बेल्ट पहनिए, सुरक्षित चलिए। धन्यवाद।